पूरी टीवी जगत में शोक की लेहर दोड़ दीवी सीरियल अली बाबा दास्ताने काबुल की हिरोईन तुनिशा शर्मा ने आज खुद की जान ले ली जो जानकारी सामने आई हो जानकारी ऐसी है मुंबई से सटे वसई के वालिव पुलिस थाना अंतरगत कामन शेत्र में जो इस्टूडियो हो वहाँ पर शुटिंग चाले थी और उस इस्टूडियो में शुटिंग के दोरान मैं जाने इससा क्या हुआ कि इस हीरो इनने खुद को एक कमरे में बंद कर लिया मैं कप रूम में बंद करने के बाद में कई दिर तक मैं कप रूम सब बाहर नहीं आई तब दूसरे श्टाफ ने देखा कि एक्ट्रस बाहर नहीं आ रही और लोगों ने चाकत वहां दरौजा खड़कड़ाने की कोशिश की तब कुछ आवाज नहीं आई बाद में जड़ दरौजा खोला गया तो तुनिशय शर्मा पंखे से लटके मिली बाद में वसाई की वालिव पलिस को इतला की गए और वालिव पलिस मौकाई वारदात पर पहुंची वहाँ पर पहुंच कर वालिव पलिस एफ़च नमा करते हुए तुनिशय शर्मा को लटक ठंके से लटक ते तुनिशय शर्मा को उतारा और अस्पताल पहुंचाया लेकिन डॉक्टरों ने तुनिशय शर्मा को मृत्त कोशिद कर दिया आपको बता दे 20 साल की ये तुनिशय शर्मा अभी फिलाल अली बाबा दास्ताने काबुल की हीरन में लीड रोल में काम कर रही हुए जिस साथ ही इसमें फिल्म फितूर में भी केंटरिना केफ के यंग का किर्दा निबार कर खुब सुर्ख्या बढ़ोरी दी साथ ही साथ ये दूसरे कहीं धारावाई को और फिल्मों में काम कर चुकी है आज सुबह ये अपने कोश्टार के साथ जब शुटिंग पर थी सेट पर दी तब इसने एक कमरे में जाकर खुद अपनी जान ले ली और उसके बाद कहीं न कहीं पूरा टीवी जगत जो है वो इस तब दरे गया 20 साल की तुनिशा ने क्यों ऐसा किया इसके पीछे किया कारण है उसकी जानकरी जुटार में पुलिस लगी हुई है और पुलिस फिलाल इसके कोश्टार और पुरे यूनिट है उनसे पूछताच कर रही है अब इस पूरे मामले में कुलासा क्या होगा नहीं होगा आगे देखा जाएगा आगे इसकी जो अपडेट रहेगी उन भी हम आप तक पहुचाने की कोशिश करेंगे लेकिन फिलाल आज इतनी जानकरी सामने आईए कि तुनिशा ने अपने मेकप रूम में कुद की जान द इसके पीछे क्या बड़ी वज़े रही यह सबसे बड़ा सावार है तो हम यह खबर आपको अपडेट दिखा रहेते हैं तुनिशा शर्मा से जुड़ी फिलाल अभी के लिए इतना ही ऐसी और खबरों के लिए हमारे साथ बने रहे हैं नमस्कार हमारे चैनल सेफ न्यूज लाइफ पे अपने व्यापार एयों सेवा से संबंदित विज्यापन है तुन मोबाइल नमबर 7385952786 अथवा 7738267786 पर संपत करें